आज ही डाउटनेट आप डाउनलोड करें डाउटनेट पर होगा अब आपके सभी Maths, Chemistry, Physics और Biology डाउट्स का सफाया बस अपने Question की फोटो कीचो उसे क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सिलीशन पाओ डाउनलोड नाउ Question स्टाट करते हैं Question पूछा गया है इन दो आस्मोर रेगुलेशन और एक्सक्रीशन में तो फ्लाट पॉर्म्स में एक्सक्रीशन के लिए प्रेजेंट होते हैं फ्लेम सिल्स तो आप यहां पे देखेंगे मैंने इमेज भी लिए है फ्लेम सेल गी जिसमें हम फ्लेम सेल का जो स्ट्रक्चर है उसको अभी डिस्कस करेंगे तो आप यहां पे देख पा रहे हैं कि जो हमारा फ्लेम सेल है उसका न्यूक्लिटेड सेल बॉड़ी है विद अ कप शेप यहां पे स्टार्टिंग में देखिए दिस अच्छली अ कप शेप और यह अपेरेंस देते हैं अज फ्लेम इसलिए हम इन्हें फ्लेम सेल्स भी बोर देते हैं जो कप है वेसिकली यह अटाच होता है ट्यूब सेल से जो इनर सरफेस पे प्रेजन्ट होता है और कोटेड होता है सीलिया से राइट हेर अगर हम यहां पे मोव ओन करें फ्लेम सेल्स के फॉंक्शन पे तो फ्लेम सेल्स जो हैं हमारे स्पेशलाइज्ट क्रीटरी सेल्स हैं जो पाए जाते हैं फ्रेश वाटर इन्वार्टिवरेट्स में और एक्जामपल फ्लाट वांप्स इसमें जो फ्लेम सेल्स हैं हमारे ये एक्ट करते हैं as a kidney in the humans और हम जानते हैं कि जो kidney है वो waste material को remove करने में major role करती है humans की तो उसी तरह से जो हमारे frame cells होते हैं इनका भी function होता है to remove waste material from the platy halamanthus या फिर flat worms right here अगर हम यहाँ पे bundle of flame cells की बात करें let me write bundles of flame cells उनको हम बोते हैं proto-nafria correct answer for this question is flame cells which I have written over here classic situal सलेके meet IIT जेही means और advance के लेवल तास मिलें से जादा स्टुट्स कभर हो सा आज राउनलोड के डाउटने टाप या WhatsApp कीजिए अपने डाउट 8-400-400-400 पर